दोस्तों, आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं zerodha kite के एक फ़ीचर आप कह सकते हैं या एक सेटिंग के बारे में। तो जिसको भी इस सेटिंग के बारे में पहले से पता हो वो भी कमेंट करिएगा, और जिसको इस सेटिंग के बारे में न पता हो वो भी कमेंट करके वीडियो के नीचे बताइएगा कि आपको इसके बारे में नहीं पता था। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले जो भी लोग चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो पसंद है उसको लाइक करिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिएगा। तो किस सेटिंग के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं उसको देख लेते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले zerodha kite का जो मोबाइल ऐप है इसको आपको ओपन कर लेना है, और ओपन करने के बाद में सिंपली इसको हम कर लेते हैं लॉगिन। ठीक है, तो लॉगिन करने के बाद क्या होता है दोस्तों, जैसे यहाँ पर आप ये जो ड्रॉप डाउन होता है ये वाला एरो, तो जब हम यहाँ पर क्लिक करते हैं तो जो भी आपने यहाँ पर बना रखा होता है सेट वन सेट टू में, तो उस तरीके से चीज़ें आपको यहाँ पर शो होती है। तो मेरे केस में यहाँ पर निफ्टी फिफ्टी और निफ्टी बैंक को मैंने यहाँ पर लगा रखा है। आप यहाँ पर अपना पसंद का स्टॉक या कोई इंडेक्स लगा सकते हैं, सिर्फ दो ही का ऑप्शन है यहाँ पर। ठीक है, लेकिन यहाँ पर दिक्कत क्या है, यहाँ पर जैसे हम यहाँ पर क्रॉस पे क्लिक कर रहे हैं ऐसे, यहाँ पर ये इस जगह पर क्लिक करेंगे तो क्या होगा, ये चला जाएगा। ठीक है, तो जब भी हमें देखना होगा कि निफ्टी को या फिर जो हमारा बैंक निफ्टी है, तो बार-बार हमको ऐसे आना पड़ता है। अब जैसे हम ऑर्डर्स में जाते हैं नीचे, चलिए हम यहाँ ऑर्डर्स पे जैसे क्लिक करें तो यहाँ पर भी देख रहे होंगे, अगर हमें उसे देखना है फिर से हमें यहाँ पर इस तरीके से क्लिक करना पड़ेगा। ठीक है, पोर्टफोलियो में जाते हैं तो यहाँ पर भी हमें ऐसे क्लिक करना पड़ेगा। तो ऐसा क्या तरीका है जिससे वो जो चीज़ें मैंने आपको अभी दिखाई हैं, जैसे निफ्टी फिफ्टी या बैंक निफ्टी, ये जो ऊपर ये वाले ऑप्शन लगातार शो होते रहें, ये हटे ना। ठीक है, तो इसी के बारे में बात करने वाले हैं। तो बहुत ही ईजी है, बस एक दो क्लिक आपको करना है और वो हो जाएगा बहुत ही आसानी से। तो सबसे पहले नीचे की ओर हम वॉच लिस्ट पे फिर से क्लिक कर देते हैं यहाँ पर, चलिए यहाँ पे क्लिक कर दिया। ठीक है, अब जो हमारा ये कहते हैं जो हमारी यूज़र आईडी होती है यहाँ पर या क्लाइंट आईडी होती है, इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में आपको सिंपली सेटिंग में चले जाना है। सेटिंग पर क्लिक करने के बाद में आपको एक ऑप्शन यहाँ पर मिलेगा sticky pins का, इसको इधर की ओर सरकाते हुए आपको enable कर देना है। चलिए हम इसको कर देते हैं और अब यहाँ से सिंपली आपको बैक चले जाना है। यहाँ से हम बैक चले आते हैं। तो अब आप यहाँ पर देख रहे होंगे कि ये चीज़ बन करके आ गई है, ये चीज़ हट नहीं रही है। पहले हमें क्या करना पड़ता था, इस जगह पर क्लिक करना पड़ता था यहाँ पर, और उसके बाद में वो ऑप्शन हमारे विजुअल होते थे, लेकिन अब यहाँ पर ये शो हो रहा है।
ठीक है, तो उसको और क्रॉस चेक कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम वॉच लिस्ट पर क्लिक करेंगे, देखें वो हटता है कि रहता है। देखिए वो उसी तरीके से है, हटा नहीं है। इसके बाद में हम ऑर्डर्स पे क्लिक करते हैं, तब देखते हैं क्या स्थिति है। अब भी देखिए ऊपर यहाँ पर वो दोनों चीज़ें हमारी शो हो रही हैं। इसके बाद हम पोर्टफोलियो पे क्लिक करते हैं, तब भी देखिए हमारी ये दोनों चीज़ें शो हो रही हैं। इसके बाद में हम टूल्स में क्लिक करते हैं, तब भी हमारी ये दोनों चीज़ें शो हो रही हैं। इसके बाद में यहाँ पर तो जब हमने क्लिक किया था शुरुआत में तो आपने देख ही लिया था। तो इस तरीके से अगर आप चाहते हैं कि आप इस तरीके का ऑप्शन enable करना चाहते हैं, आपको ये चीज़ समझ में आ रहा है, अच्छा लग रहा है, तो आप भी अपने zerodha kite के मोबाइल ऐप में बहुत ही आसानी से इसको enable कर सकते हैं। तो अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।